दोस्तों स्वागत आपका हमारे न्यूज यूटूब चैनल में दोस्तों एक बार फिर आज जिरूए हैं बड़ी अपडेट की साथ लाखों करमचरे और पैंशन बोगयों के लिए अच्छी खबर लेगा जिहां दोस्तों सरकार ने बहुती बड़ एलन के हैं जिसे हमारे कर वीडियो के लाश्ट तक अगर आपने हमारी चैनल पर फर्स टाइम विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ने भूले और साथ ही साथ बैल आइकन को भी जिरूर्द वैं जो भी गुर्मेंट इंपलोईच और पैंशनर से समन्तिन हो जाती है उसका नोटिफिकेश नोकरी पैसा लोगों के कई तरह के खरच बढ़ गई हैं जैसे कि हम बात करें इंटरनेट टेलिफोन फरनिचर और बिजली के बिल पर इसका सबसे ज़्यादा असर देखने को मिल रहा है वह ही हमारी जो सरकार ने बड़ी राहत देने की इसमें जो कोशिस की है कोरोना मामा करने वालों को बड़ी राहत मिलने की उमीद हैं पिछले कुछ सालसोय यूनियन बजट में नोकरी पैसा को सरकार की तरफ से खास राहत भी नहीं दी गई ऐसे में इस बार व्रक प्रोम होम जो अलाउंस है उसकी सोगात मिल सकती है हमारे जो क्रमचरे की मांग थी कि पिछले दिनों टेक्स सर्विस और जो फाइनेंसियल सर्विस देनेवाली कंपनी इंडिया ने नोकरी पेशा लोगों को work from home allowance देने की मांग की है मांग में का है कि यदि सरकार सी देतोर पर allowance नहीं दे सकती तो आयकर में छूट का परावधान करें और डेलाइट ने जो बिटेन में work from home culture का जिकर किया है दोस्तो आई सी ए आई ने भी ऐसी ही सिपारिस की है ज इसी तरह का institute of child जो अकाउंटेट ओफ इंडिया ने भी बजट को लेकर इसी तरह की सिपारिस की है आई सी ए आई की तरफ से जो मांग के गई है कि जो टेक्सपेयर्स को स्टेंडर्ड डिसकसन में रिलिफ देने के लिए लिमिट बढ़ाने की जुरूर थो और इंकम टेक् इसे बढ़ा कर एक लाक रुपे के जाने की मांग की जारी है हम आपको बता दे कि आई की धरादस के टाय टेक्सपेयर्स को कुछ चूट भी दी जाती है और यह नियम काभी पुराना है महिंगाई को देखते हुए पचास जार की लिमिट कम पड़ रही है और इसी को देख कि लिमिट पचास जार रुपे से बढ़ कर एक लाक रुपे करने की मांग की जारी है दोस्तों यह थी आज की मारे लेटस अपडेट आए होप आपको वीडियो अच्छी लगे दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जूर करें और सब्सक्राइब करें मिलेंगे न